अगर 2024 के बोर्ड परीक्षा में आपको टॉपर बनना है ना, तो ये चार काम जरूर करना पड़ेगा। अगर ये चार काम कर लेते हैं 2024 के बोर्ड परीक्षा में आप आसानी से टॉपर बन जाएंगे, और ये अभी से करना भी पड़ेगा। देखो, सबसे पहला आपको काम करना पड़ेगा, रियल में अगर 2024 में आप टॉपर बनना चाहते हैं तो सबसे पहला आपको काम करना पड़ेगा अपनी राइटिंग पर। अगर आप अपनी राइटिंग को सुंदर कर लेते हैं तो आपका आधा नंबर तो ऐसे ही मिल जाएगा। देखो, अगर आपका क्वेश्चन जो आप लिखे हैं उसमें कुछ गलत भी लिखे हैं, अगर आपकी राइटिंग सुंदर है तो एग्जामिनर आपको फुल नंबर देता है। देखो, एग्जामिनर पर अगर इंप्रेशन बनाना है तो आपकी राइटिंग सुंदर होना चाहिए, और हाँ, अगर राइटिंग आपकी 100% पूरा सुंदर है ना, तो एग्जामिनर आपको पूरा मार्क्स वहां पर देगा पर क्वेश्चन में। इसलिए पहला आपको काम करना, अगर टॉपर बनना है 2024 में, तो पहला काम अपनी राइटिंग को, अपनी लिखावट को क्या करना है बाबू, सुंदर करना है। यानी अपनी हैंड राइटिंग पर अभी से प्रैक्टिस करना, अपने हैंड राइटिंग को अभी से सुधारने पर काम करना शुरू कर दीजिए। आपकी हैंड राइटिंग जितना सुंदर होगी उतना रिजल्ट आपका बेहतर नहीं बेहतर होगा, सबसे बेहतर होगा। राइटिंग ही आपके रिजल्ट को बनाती है। दूसरा का राइटिंग स्पीड, ये बहुत बड़ा फैक्टर हो जाता है। अगर आप ये राइटिंग स्पीड को, इस राइटिंग स्पीड पर काम करना शुरू कर देते हैं तो आपका रिजल्ट ये बहुत, मतलब बहुत ज्यादा कर देगा। अब आप सोचोगे कैसे, देखो राइटिंग स्पीड का मतलब होता है लिखावट की स्पीड, यानी लिखावट का कितना स्पीड है। सोचो अगर एग्जाम में आप प्रश्नों का जवाब दे रहे हैं और एक क्वेश्चन को हल करने में आप 15 मिनट लगा रहे हैं तो आप सारे प्रश्नों का जवाब नहीं दे पाएंगे। सारे प्रश्नों का जवाब देने के लिए आपको लिखावट स्पीड इतना तेज करना होगा कि एक क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए 5 से 6 मिनट लगे, 10 मिनट लगे, लेकिन 10 से ज्यादा नहीं लगना चाहिए। क्योंकि एग्जामिनर जो क्वेश्चन पेपर तैयार करता है, क्वेश्चन पेपर के अंदर जो क्वेश्चन डालता है उस क्वेश्चन का, हर क्वेश्चन का टाइमिंग सेट रहता है। अगर उस टाइमिंग को फॉलो करेंगे तो भैया आपका सारा क्वेश्चन का जवाब दे पाएंगे। जब सारे क्वेश्चनों को आप जवाब दे पाएंगे तो आपका रिजल्ट भी बेटर हो जाएगा। तो दूसरा यही काम करना है कि अपने राइटिंग स्पीड को भी बढ़ाकर चलना, भी नहीं कि एक क्वेश्चन लिख रहे हैं तो उसी में रगड़ रहे हैं, उसी में एक एक क्वेश्चन लिखने में आधा घंटा लगा दिए। जब आधे घंटे एक क्वेश्चन का जवाब देने में लगा देंगे तो सारे प्रश्न का क्या जवाब देने आएगा। जब नहीं जवाब देंगे तो भैया टॉपर नहीं बन पाएंगे, सपना चकनाचूर हो जाएगा। अब तीसरा लैंग्वेज। अब आप सोचेंगे लैंग्वेज का यहाँ पर कहाँ खो जा रहा है। हाँ जी, लैंग्वेज सबसे बड़ा चीज होता है। देखो कई बार हम लोग क्या करते हैं, किताबी भाषा याद करके चले जाते हैं एग्जाम में। आपको जो क्वेश्चन पेपर मिलता है वहां पर लिखा रहता है कि परीक्षार्थी यथासंभव अपने शब्दों में उत्तर दे, लेकिन हम लोग कई बार क्या करते हैं, प्रश्न जो किताबी भाषा हमारे टीचर लिखवाए उसी को याद करके चले जाते हैं, उसी को रगड़ के आते हैं, जिसके कारण से सही होते हुए भी आपको फुल मार्क्स नहीं मिलता और टॉपर का सपना चकनाचूर रहता है। अगर सोचो 5 नंबर का आपका क्वेश्चन है और आप किताबी भाषा में आंसर लेकर आए हैं, लिख कर आए हैं, तो बाबू 5 नंबर नहीं 3 नंबर देगा, 2 नंबर काट लेगा, क्योंकि एग्जामिनर को शक होता है कि लड़का चोरी किया है। किताबी भाषा वही यूज करता है जो चोरी किया रहता है। इसलिए लैंग्वेज पर ध्यान रखना है। जो भी क्वेश्चन का आप आंसर लिखे, चाहे अभी क्वेश्चन जो तैयार कर रहे हैं उसका आंसर आपको अपने भाषा में तैयार करना है, किताबी भाषा में नहीं। अगर अपने भाषा में तैयार करेंगे तो एग्जामिनर बोलेगा ये लड़का तेज है और फुल मार्क्स उस कंडीशन में आपको देगा। इसलिए लैंग्वेज पर ध्यान रखना है, अपनी भाषा में प्रश्नों का आंसर आपको लिखना है। चौथी चीज है सबसे इंपॉर्टेंट और सबसे आखिरी सबसे इंपॉर्टेंट ये चीज है, चौथा आपका है एग्जाम्पल या डायग्राम। अब आप सोचेंगे एग्जाम्पल और डायग्राम का यहाँ क्या वैल्यू है। देखो आपको अभी से जितना भी क्वेश्चन है, जितना भी आप क्वेश्चन तैयार कर रहे हैं, पर क्वेश्चन पर आपको एग्जाम्पल या डायग्राम यानी चित्र आपको सोचना पड़ेगा। अगर एग्जाम में आप हर एक क्वेश्चन को उदाहरण के माध्यम से या चित्र के माध्यम से समझा देते हैं तो बाबू आपका एक नंबर नहीं कटेगा, पूरा का पूरा पूरा नंबर मिलेगा, फुल मार्क्स आपको मिलेगा एग्जाम में। इसलिए कोशिश करना है कि जितना भी आप क्वेश्चन तैयार कर रहे हैं, आपका जो क्वेश्चन बन रहा है उसको एग्जाम्पल के माध्यम से या चित्र के माध्यम से बातों को समझा सके। अगर ऐसा एग्जाम में करते हैं तो आपको पूरा का पूरा नंबर मिलेगा। तो आज और अभी से ये चार काम करना शुरू कर दो अगर 2024 के बोर्ड परीक्षा में आपको टॉपर बनना है तब। यह हर बोर्ड के बच्चे अप्लाई करेंगे और ये तरीका 120% कारगर आपके लिए सिद्ध होगा। और एग्जाम में ये चार चीजें जरूरी नहीं, अति जरूरी है। राइटिंग, राइटिंग स्पीड, लैंग्वेज और एग्जाम्पल या डायग्राम, इन चार चीजों पर आज और अभी से आप सुधार करना शुरू कर दीजिए। देखिए आपका रिजल्ट ऐसे ही बल्ले बल्ले हो जाएगा। इस वीडियो को पूरा शेयर कर दीजिए ताकि हर बच्चे को पता चल सके कि आखिर 2024 में टॉपर बनने के लिए वो चार कौन सी काम है जो हमें आसानी से टॉपर बना सकती है। और हाँ, इस वीडियो को शेयर जरूर करिएगा। जय हिंद।